So hello friends welcome back to my channel and आज की इस वीडियो का कोई ख़ास टॉपिक है तो नहीं वैसे, बस ऐसी रैंडमली मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। कुछ बातें हैं जो मुझे आपके साथ शेयर करनी है, बहुत सारी बातें मेरे मन में चल रही हैं। आपको जैसा कि पता है, दो दिन पहले इंसिडेंट हुआ था मतलब कंट्रोवर्सी हुई थी द रेल न्यूज़ और मेरे बीच में। तो उस कंट्रोवर्सी के बाद जो है काफ़ी सारी बातें मेरे मन में चल रही है तो बस उन बातों को जो है आपके साथ मुझे शेयर करना है। एंड आई होप कि आप उन बातों को समझोगे जो बातें मैं आज आपसे बोलने वाला हूँ इस वीडियो में। और पहले बता रहा हूँ मैं आपको कि द रेल न्यूज़ के बारे में मैं कुछ नहीं बोलने वाला। हम दोनों के बीच में जो भी बात होनी थी हो चुकी, उन्होंने मुझे ब्लॉक कर दिया, मैं कुछ नहीं कर सकता दैट्स इट ठीक है आई होप कि वह इन फ्यूचर मुझे अनब्लॉक कर देंगे तो शायद हम दोनों की बात फिर से पॉसिबल हो सके, क्योंकि देखो मैं किसी से लड़ाई नहीं करना चाहता। मेरा एक सिंपल सा फंडा है, जिससे भी बोलो, हंस के बोलो, कम बोलो, लेकिन अच्छा बोलो, और किसी से भी मैं लड़ाई करना ही नहीं चाहता। कोई कंट्रोवर्सी वगैरह हो जाए वो अलग बात है, लेकिन सीरियस वाली लड़ाई की भाई मैंने इसको ब्लॉक कर दिया, अब तेरे से मैं ज़िंदगी भर नहीं बोलूँगा। इस टाइप की लड़ाई मैं किसी से करनी नहीं चाहता, करना ही नहीं चाहता। क्योंकि देखो हमारी लाइफ का ऐसा कोई भरोसा नहीं है कि मतलब आज हम हैं कल नहीं है, किसको क्या पता, ठीक है। अभी रिसेंटली सिद्धार्थ शुक्ला के साथ जो हुआ, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा, वो हमारे बीच में नहीं रहे हैं अब। और किसने सोचा था कि सिद्धार्थ शुक्ला इतनी जल्दी हमें छोड़ के चले जाएंगे। मतलब सिर्फ एक हार्ट अटैक की वजह से, मतलब लोगों को दो दो तीन तीन हार्ट अटैक आते हैं वो फिर भी बच जाते हैं, लेकिन सिद्धार्थ शुक्ला फर्स्ट हार्ट अटैक में ही हमको अलविदा कह के चले गए। किसने सोचा था ये? तो यही है बस कि जितनी भी हमारी लाइफ है सबसे हंस बोल के रहना है, ठीक है। किसी को नाराज़ नहीं करना, किसी से नाराज़ नहीं रहना, सबको राज़ी रखना है, सबके साथ राज़ी रहना है। तो यही जो है मेरा सिंपल सा एक रूल है। और अगर कमरान भी अभी मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनसे भी मैं बोलना चाहूँगा कि आपसे मेरी कोई पर्सनल दुश्मनी, लड़ाई झगड़ा कुछ भी नहीं है। बस उस दिन मैंने आपको मैसेज किया था ताकि मैं आपको बता सकूँ कि आपका जो ये वीडियो बनाने का तरीका है वो आप थोड़ा सा चेंज करो, लोगों को प्रॉपर न्यूज़ दो, आप इस टाइप से लोगों को मिसलीड मत करो। सिर्फ इतना बोलना चाहता था मैं। अब इस बात को आगे आपने बढ़ाया, इन सब बातों को आप यूट्यूब पे लेके आए, बात का बतंगड़ बना दिया, कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी, तो इन सब से क्या मतलब निकलता है मेरे को कुछ समझ नहीं आता। मैं तो यूट्यूब पे लाना भी नहीं चाहता था, मैं पहले ही बोल चुका हूँ। खैर जो भी है वो सारी बात खत्म हो चुकी है। अब आई होप कि आप मुझे अनब्लॉक कर दोगे और हमारे बीच में जो पहले से बातचीत होती थी जिस प्रकार वैसे होती रहेगी। सो ये मैं आशा करता हूँ। और गाइज़ कमरान भैया ने जब वीडियो अपलोड करी थी मेरे बारे में तो उसमें मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि एक नाम बहुत पॉपअप होके आ रहा था। नाम था हेवनली रेलवेज़, एक चैनल का नाम है। तो चलो इसके बारे में भी थोड़ी बहुत चर्चा कर लेते हैं। हेवनली हेवनली रेलवेज़ कौन है, क्या है, क्या चाहता है ये। सो गाइज़ आपको ध्यान है तो मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी, रोस्टिंग वीडियो थी एक, आप उसका यहाँ पे टाइटल थंबनेल देख सकते हैं, एन डब्ल्यू आर के ऊपर वो वीडियो थी। और ये वीडियो भी एक बंदे की वजह से बनी थी जिसका नाम था हेवनली रेलवेज़। सॉरी, पहले इनके चैनल का नाम था गुजरात संपर्क क्रांति एक्सप्रेस, और वैसे हर बार ये अपने चैनल के नाम चेंज करता रहता है ये बंदा यूट्यूब पे, ठीक है। इन्होंने सबसे पहले मुझे इंस्टा पर मैसेज किया, उसके बाद इनको पता नहीं मेरा व्हाट्सएप नंबर कहाँ से मिल गया, ये व्हाट्सएप पे मैसेज करने लगे मुझे।
और व्हाट्सएप पे मैसेज करके, जैसा कि मैंने उस टाइम भी आपको स्क्रीनशॉट में बताया था और इस टाइम भी आपको स्क्रीनशॉट बता रहा हूँ मैं उस चैट का, कि इन्होंने जो है एन डब्ल्यू आर के बारे में बहुत ही गलत बातें बोली थी, जिस वजह से मैंने वो वीडियो बनाई थी। और जब वो रोस्टिंग वीडियो मैंने अपलोड कर दी थी, आप सबने देख ली थी, तो उसके बाद इसका मैसेज आता है मेरे पास व्हाट्सएप पे कि भाई मैंने ये सब मशहूर होने के लिए किया था, यूट्यूब पे फेमस होने के लिए किया था, ताकि मेरा चैनल ग्रो हो सके, लोग बाग मुझे मतलब मेरे चैनल पर विजिट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो ये तो हो गई ये बात। इसके बाद से मैंने इसका कोई रिप्लाई नहीं किया, मेरी इससे कोई बात नहीं हुई। जून के महीने की बात है ये, जून से लेके आज सितंबर तक इससे कोई बात नहीं हुई मेरी। अब बीच में पता नहीं ये कहाँ से निकल के आता है बंदा। सबसे पहले बता दूँ मैं आपको ये बंदा है कौन। ये गुजरात की साइड का कहीं रहने वाला है, जामनगर की साइड का, ठीक है। और ये एक पंद्रह साल का बच्चा है। इंस्टा पे इसने मुझे खुद बताया कि ये एक पंद्रह साल का बच्चा है, लेकिन इसकी सिर्फ एज बच्चों वाली है। अगर आप इसकी हरकतें देखोगे तो इसने बहुत अच्छे अच्छे कांड कर रखे हैं। रिसेंटली अभी रेल न्यूज़ के चैनल पे इसने मेरे बारे में कमेंट करके बहुत बढ़िया बढ़िया बोला था, इसने बहुत अच्छी अच्छी लाइनें बोली थी। उसका स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे दिखाऊंगा मैं अभी, ठीक है। तो पता नहीं इसको मेरे से क्या दुश्मनी है, मैंने इसको क्या कुछ बोल दिया, मतलब रोस्टिंग वीडियो बनाई तो चलो ये तो मशहूर होना चाहिए था, मशहूर हो गया। और पता है मुझे क्या समझ में आ रहा है, ये अपना चैनल ग्रो कर रहा है बीच में कंट्रोवर्सी के बीच में घुस के और कुछ नहीं कर रहा। मतलब द रेल न्यूज़ के चैनल पे इसने हेवनली रेलवेज के नाम से कमेंट किया, कमरान भैया ने इसको अपने वीडियो में हाईलाइट किया, इसका चैनल दिखाया, ठीक है। अब मुझे पता नहीं इसका चैनल ग्रो हुआ होगा या नहीं हुआ होगा, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन पता है क्या, ऐसे लोग जो होते हैं ना, जो मतलब दो चैनल के बीच में आपस में कोई अच्छा व्यवहार भी होना, ये ऐसे बंदे लड़ाई करवा देते हैं। ऐसा पास्ट में भी इंसिडेंट हुआ है the rail junction six point three और मेरे बीच में। आपको पता हो तो वैभव और मेरी फिर अच्छी तरीके से बात हुआ करती थी जब उसका पिछला वाला चैनल था जो कि अब डिलीट हो चुका है। उस टाइम पे मेरी और उसकी बहुत अच्छी बात हुआ करती थी। उस टाइम पे भी कुछ ऐसे व्यूअर्स <clears throat> तो उस टाइम पे भी कुछ ऐसे व्यूअर्स Subscribers हम दोनों के बीच में पैदा हो गए थे, जो मेरी वीडियो में उसके बारे में कुछ और बोलते थे, उसकी वीडियो में मेरे बारे में कुछ और भड़काते थे जाके। तो इस कारण से जो है वैभव और मेरे बीच में लड़ाई हो चुकी थी। उसने मुझे ब्लॉक कर दिया था सात आठ महीने तक। उसके बाद में वापस उसको समझ में आया कि चलो ऐसा नहीं करना चाहिए था, लोग वाग हैं जो आग लगाते हैं बीच में। और ये बंदा वही है हेवनली रेलवेज जो हम दोनों के बीच में आग लगा रहा है, द रेल न्यूज़ और मेरे बीच में, और भी कईयों के बीच में आग लगाई होगी तो मुझे पता नहीं। अब देखो ये पंद्रह साल का बच्चा है, इसको देख के सच बता रहा हूँ मैं लॉलीपॉप देने का मन करता है मेरा। गुस्सा मुझे इसके ऊपर बिल्कुल भी नहीं आ रहा, मेरे को इसके ऊपर तरस आ रहा है कि मतलब पंद्रह साल की एज में बच्चे साइन थीटा कोस थीटा पढ़ते हैं, हिंदी और इंग्लिश की किताब में अच्छी अच्छी कहानियाँ पढ़ते हैं, जिससे कि इनको थोड़ी बहुत अक्कल आए, इनको कुछ शिक्षा मिले। अब ये पता नहीं ये कौन सी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, कहाँ से ग्रहण कर रहे हैं, जो कि अब ये ऐसी हरकतें करने लगा है। अब आप लोग सोचोगे कि हेवनली रेलवे जो है वो कोई और भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि वो सेम पर्सन हो, तो आप बिल्कुल गलत हो।
इस बंदे ने मुझे खुद व्हाट्सएप पे इसके यूट्यूब चैनल का लिंक सेंड किया था और जब मैंने लिंक चेक किया, आज उस लिंक को ओपन किया तो चैनल का नाम आता है द हेवनली रेलवेज़ ठीक है? इससे प्रूफ हो गया कि ये बंदा वही है जो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करता था, जिसने एन डब्ल्यू आर के बारे में ऐसी ऐसी बातें करी थी। और सबसे पहले इसकी चैनल की प्रोफाइल जो है, इंस्टाग्राम की प्रोफाइल और व्हाट्सएप पे जो इसकी प्रोफाइल है, वो तीनों बिल्कुल सेम है। तो इससे मुझे पहले ही शक हो गया था कि इस बंदे को मैंने कहीं पे देखा है, लेकिन मैंने ज़रा रिसर्च वगैरह करी नहीं। आज मुझे फुर्सत मिली, मतलब कल मुझे फुर्सत मिली तो इसके चैनल को मैंने चेक किया, सारी इंस्टाग्राम वगैरह सब कुछ छान मारा मैंने, तब जाके पता चला कि ये बंदा वही है। अब आप लोग खुद ही देख लीजिए स्कूल ना खुलने का नतीजा, बच्चे क्या कर रहे हैं ऑनलाइन क्लासेस के बहाने यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर, मोबाइल पर एक दूसरे को एक दूसरे के ख़िलाफ़ भड़का रहे हैं, गलत गलत बातें कर रहे हैं, अजीबो गरीब भद्दे भद्दे कमेंट्स कर रहे हैं यूट्यूब पर। खैर कॉन्ग्रेचुलेशन देना चाहूँगा मैं हेवनली रेलवेज़ को, एक बार फिर से जो आपका नाम है वो यूट्यूब पे लिया गया है सबके सामने, ठीक है। और आप एक बार फिर से मशहूर हो चुके हो, लोग आपके चैनल पे विज़िट करें या ना करें मुझे नहीं पता, लेकिन आपका जो इम्प्रेशन पड़ा है अब लोगों पे वो नेगेटिव वे में इम्प्रेशन पड़ा है, और आप जो फेमस हुए इस बार वो नेगेटिव वे में फेमस हुए हो। तो इस बात पे बिल्कुल भी खुश होने की कोशिश मत करना कि चलो मेरा नाम आ गया यूट्यूब पे, वाह मैं मशहूर हो गया, मेरे चैनल ग्रो होगा, लोग मेरे चैनल पे विजिट करेंगे। तुम्हारी सच्चाई सब लोगों को पता चल चुकी है, तुम कौन हो, क्या चीज़ हो और क्या काम करते हो। इसके बाद मैं इस बंदे के बारे में और कुछ नहीं बोलना चाहूँगा, जो बोलना था मैंने बोल दिया है। और इसके बाद मैं अपने लॉयल subscriber को सच में दिल से धन्यवाद बोलना चाहता हूँ, जो भी मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, कमेंट करते हैं अच्छे अच्छे, उनको सच में मैं thank you बोलना चाहता हूँ दिल से। एंड स्पेशली वीरेंद्र सिंह जी, आपने कल जो किया है, हज़ार हज़ार रुपये की दो बार सुपर चैट भेजी है, मैं सच बता रहा हूँ इसकी ज़रूरत मुझे नहीं थी, आपने मुझे सच में इमोशनल कर दिया कल, मैं अपने इमोशंस छुपा नहीं पा रहा था बिल्कुल भी। और क्या बोलूँ, बस मैं बस thank you के अलावा और कुछ नहीं बोल सकता आपको। I hope कि आपसे जल्दी मुलाकात होगी। एंड बस मेरे ऊपर अपना पूरा विश्वास बनाए रखिए, मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है, इससे ज़्यादा मुझे और कुछ नहीं चाहिए। आप मेरी वीडियोस को फुल वॉच कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, इतना मेरे लिए इनफ है। सो गाइज़, इतना ही था इस वीडियो में, मन की बातें मेरी जो मेरे को आपके साथ शेयर करनी थी मैंने आपसे कर दी। इनफैक्ट इस वीडियो का टाइटल भी मन की बात ही रखने वाला हूँ मैं। और thank you for watching this video, और आप सारी वीडियोस देखते हैं उसके लिए भी thanks for watching, thanks for like, share, subscribe और all your love and support. तो चलिए इतना कहकर इस वीडियो को एंड करते हैं। वैसे वीडियो लंबी हो चुकी है, सोचा सोचा था ज़्यादा लंबी करूँगा नहीं इस वीडियो को, लेकिन चलिए कोई बात नहीं। इसके बाद मिलता हूँ मैं आपसे बहुत ही जल्द एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।